हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग की बहुत से दिन से डिमांड थी कि सर आरआरसी टीसी यानी Ticket Collector की सर कब जॉब आएगी, तो उसकी वैकेंसीज़ की अपडेट को मैं लेके आया हुआ हूँ। इस समय देख सकते हैं आप इंडियन रेलवेज़ के हम ऑफिशियल साइट पर हैं और आरआरसी टीसी यानी कि Ticket Collector की जॉब के लिए notification को रिलीज़ किया गया है। साथ ही इसमें एज की भी बात करेंगे कि इसमें एज कितनी मांगी जाएगी और इसकी क्वालिफिकेशन की भी बात करने वाले हैं। एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा, तभी आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। और कोई क्लियर डाउट रह भी जाए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई दे दूँगा। चलिए बिना किसी देरी के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि न्यू वैकेंसी का अपडेट सबसे पहले सबसे आपको हमारे ही यूट्यूब चैनल के द्वारा दी जाती है। और भाई वीडियो बढ़िया लगे ना तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के आज इस आरआरसी टीसी यानी Ticket Collector की जॉब को शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा रेलवे में होंगे पच्चीस सौ नौ टीटीओ की भर्ती। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यह आपके पास शो हो रहा होगा। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ तो ज़्यादा आपको क्लियर समझ में आएगा। भारतीय रेलवे में होंगी पच्चीस सौ नए टीटीओ की भर्ती, देश के सभी ज-, जनरल रेलों और भर्ती बोर्ड को दिए गए निर्देश। यहाँ पे और क्या न्यूज़ में दिया गया है, यहाँ पे हम पढ़ के आपको बता देते हैं। भारतीय रेल में ट्रेनों की टिकट चेकिंग की नई व्यवस्था लागू करने विचार कर रही है। इसमें जांच के लिए कम टीटीआई की बजाय दूसरे कार्यों में जुड़ी महिला कर्मचारियों रिजर्वेशन क्लर्कों को सौंप दिया जाएगा। ऐसे में ट्रेन में TTE की कमी के मद्देनजर किया जा रहा है। इसी के साथ 2500 यानी पच्चीस सौ नौ टीटीओ की भर्ती भी होगी। इस संबंध में जोनल रेलों और भर्ती को बोर्ड को निर्देश दे दिए गए हैं। यानी आप यह देख सकते हैं पूरी न्यूज़ आपके पच्चीस सौ न्यू भर्ती की ये न्यूज़ कटिंग में आपको दिखा रहा। अब बात कर लेते हैं इसमें एज क्या मांगी जाएगी और मेन मुद्दा है क्वालिफिकेशन का, क्योंकि स्टूडेंट्स का डाउट इसी में आता है कि क्या सर हम लोग 10th पास हैं या फिर मैंने सिर्फ ग्रेजुएशन कर रखा है, ग्रेजुएशन में सर सिर्फ चालीस परसेंट है, तो क्या इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे या फिर नहीं फिलअप कर पाएंगे, और एज कब से सर मांगी जाएगी और कितने साल, सर मेरी अगर एज पैंतीस साल है तो क्या हम इसका फॉर्म फिलअप कर पाएंगे या फिर नहीं फिलअप पाएंगे। चलिए उसकी भी बात कर लेते हैं। और साथ ही इसका apply online डेट कब से स्टार्ट होने वाला है। उससे पहले भाई वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, और चैनल पर ना होना चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब की कोई भी अपडेट, न्यू वैकेंसी का अपडेट, रिजल्ट की अपडेट सबसे पहले सबसे आपको हमारे ही यूट्यूब चैनल द्वारा दी जाती है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके क्वालिफिकेशन की। जैसा कि आपको पता होगा इंडियन रेलवेज़ की वैकेंसी डिटेल्स मैं बता रहा हूँ। इसमें लगभग लगभग पोस्ट पच्चीस सौ होने वाली हैं। पोस्ट का नेम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, ticket collector, travelling ticket examiner, यानी जो आपको आप लोग ट्रेन में सफ़र करते तो आपकी जो टिकट चेक करता है, और गुड्स गार्ड की, यानी कि जो गुड्स गार्ड्स को आपने देखा होगा जो सिग्नल मैन रहते हैं, जो एक ट्रेन में आगे रहते हैं डिब्बा और पीछे रहता है, वही सिग्नल मैन में सिग्नल देते हैं जिससे कि आपकी ट्रेन आगे चलती है। इसका apply online मोड देख सकते हैं। अप्लाई ऑनलाइन मोड ऑनलाइन भी हो सकता है और ऑफलाइन भी हो सकता है। जैसे इसकी कोई अपडेट आएगी मैं बताता चलूँगा। कौन लोग इसके अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया जॉब है, मेल एंड फीमेल बोथ लोग, यानी दोनों लोग इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। सैलरी की बात कर लें तो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके इक्यासी हज़ार इक्यासी हज़ार के पर मंथ में इसकी स्टार्टिंग की जाएगी और स्टार्टिंग के पास आपके एक साल के बाद इसकी सैलरी एक लाख के अबव भी, एक लाख दस हज़ार के अबव भी आपकी सैलरी कर दी जाएगी। फ़ीस की बात कर लें तो फ़ीस यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरल और ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपीज़ आपको पे करने होंगे, एससी एसटी फीमेल्स के लिए ढाई सौ रुपीज़ आपको पे करने होंगे। मेन बात कर लेते हैं एज की, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे candidates age limit should be 18 से 35 के बीच में जनरल और ईडब्ल्यूएस की रहनी चाहिए एज। जनरल वालों के लिए 18 से 35 के बीच में एज होनी चाहिए। ओबीसी अगर हैं तो 18 साल से 38 यानी 3 साल का ओबीसी को एज रिस्ट्रिक्शन मिल जाता है। एससी एसटी को 5 साल का यानी 18 से 40 साल तक वो लोग फॉर्म भर सकते हैं। एज आपकी कब से काउंट की जाएगी, एज आप देख सकते हैं 1 अप्रैल 2021 से एज इसकी काउंट की जाएगी। जैसे मैंने अभी ऊपर बता ही दिया था, 5 साल एस सी एस टी को और 3 साल ओबीसी को रजिस्ट्रेशन दिया जाएगा। जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जैसा कि आप लोग थंबनेल में भी देख रहे होंगे, तो ऐसे आप लोग दूसरे से चेकिंग कर पाएंगे। और भाई वीडियो बढ़िया लग रहा हो ना तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नया होना चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जैसे ही इसकी कोई अपडेट आती रहेगी मैं आपको बताता चलूँगा। बात कर लेते हैं इसकी हाइट की, क्वालिफिकेशन की। तो हाइट इसमें नथिंग मांगी गई है, बट आप फिर भी अगर आप 160 सेंटीमीटर मेल्स कैंडिडेट्स के होने ही चाहिए और फीमेल्स की बात कर लें तो एक सौ बावन सेंटीमीटर फीमेल्स की हाइट होनी चाहिए। बात कर लेते हैं इसमें फ़ोटो आपके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। तो फ़ोटो लाइट कलर बैकग्राउंड में, एजुकेशन 10th पास और 8th पास का होना चाहिए, डोमिसाइल, कास्ट सर्टिफिकेट और पैन एंड आधार कार्ड में से कोई एक डॉक्यूमेंट्स आपका होना चाहिए। इसके सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस का ऑनलाइन एग्जाम कराया जाएगा, मेडिकल एग्जामिनेशन कराया जाएगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेरिट लिस्ट के बाद इसकी ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। यानी इसमें फिजिकल आपका नहीं कराया जाएगा, यानी कि नो फिजिकल, इसमें कोई भी फिजिकल ना भर, इसमें कोई भी रनिंग और दौड़ कुछ भी नहीं कराई जाएगी। बात कर लेते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन अगर आपने 10th पास या 12th पास भी किया है, 12th पास लोग भी इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। लेकिन ग्रेजुएशन किया है तो इससे अच्छी और अच्छी बात है, अगर आपने ग्रेजुएशन भी किया तो भी इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और 12th पास किया है तो स्टूडेंट्स का डाउट था कि सर इसमें स्टार्ट डेट्स कब से होगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अक्टूबर लास्ट से इसकी स्टार्ट डेट स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि इसी मंथ में अक्टूबर के लास्ट तक इसकी अप्लाई ऑनलाइन डेट आ जाएगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं last date of submission application last week November first week में इसकी लास्ट डेट आ जाएगी। एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड जैसे ही इसका आएगा मैं आपको बता दूंगा। फिर से मैं बता देता हूँ कि इसकी ऑनलाइन डेट अक्टूबर के लास्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगी और इसकी लास्ट डेट नवंबर के फर्स्ट वीक तक रहेगी, जैसा कि आप मैंने आपको बताया था। और ये आपकी कोई भी अगर आपके डाउट्स रह जाते हैं इस वैकेंसीज़ को लेके तो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं, मैंने आपके सारे डाउट्स कर क्लियर कर दिए। इसमें आपका फिजिकल नहीं कराया जाएगा।
apply online date आपको पता ही चल गई है, अक्टूबर के लास्ट वीक में होने वाली है। एज आपको पता चल गई अठारह से पैंतीस के बीच में होने वाला है। सिलेबस मैं बता देता हूँ, एक सौ बीस क्वेश्चन इसके आएंगे टोटल। एक सौ बीस क्वेश्चन की बात करें तो क्या क्या आएगा, पैंतीस क्वेश्चन आपके मैथ से आने वाले हैं, जैसे कि profit loss, GK profit loss, C I S I और टाइम एंड वर्क। और पैंतीस क्वेश्चन आपके जीके जीएस से आने वाले, सत्तर को सॉरी पैंतीस क्वेश्चन आपके रागा जनरल इंटेलिजेंस से आने वाले हैं और बचे आपके पचास क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन आपके जीके जीएस और करंट अफेयर से आने वाले हैं। अगर आपके कोई भी डाउट्स चले जाता है तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं उसके आपको डाउट्स को क्लियर कर दूंगा। अब वीडियो बढ़िया लगे हो ना तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नया होना चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं न्यू वैकेंसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।